दोस्तों गूगल तो आप सभी लोग यूज़ करते ही होंगे, मैं भी यूज़ करता हूँ। हर एक आदमी अगर मोबाइल फ़ोन यूज़ करता है या फिर इंटरनेट यूज़ करता है तो गूगल ज़्यादा यूज़ करता है। लेकिन अगर आपको पता लगे कि गूगल आपकी सारी एक्टिविटी को कंट्रोल कर सकता है और सारी एक्टिविटी को ट्रैक करता है, आपके मोबाइल फ़ोन पर, आपके इंटरनेट ब्राउज़र्स पर वो हर एक चीज़ पर नज़र रखता है कि आप क्या कर रहे हैं और आप कौन सी चीज़ यूट्यूब पर सर्च कर रहे हैं या फिर TikTok ओपन कर रहे हैं, कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन आप ओपन कर रहे हैं, हर एक चीज़ गूगल को मालूम पड़ती है। हो गए ना शॉक्ड? अब मैं बताता हूँ कि इसको कैसे मालूम कर सकते हैं। सिंपली ये जो प्रोसेस है ये बहुत ही सिंपल है, लेकिन उससे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर कोई पुलिस आपको पकड़ती, फॉर एग्जांपल अगर आप सऊदी अरब में पकड़े जाते हैं किसी भी गलत एक्टिविटी को इंटरनेट पर सर्च करने के बारे में, सबसे पहले आपकी यही एक्टिविटी इंटरनेट पर सर्च की जाती है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपनी एक्टिविटी को ट्रैक कर सकते हैं और आप कैसे देख सकते हैं कि गूगल आपका कौन कौन सा डेटा आपके पास ले रहा है और कहाँ कहाँ पर किस ऐप पर आपकी नज़र रखे हुए है। और अगर आपको पुलिस पकड़ेगी तो आपकी कौन सी चीज़ सबसे पहले वो चेक करती है। और अगर आपको पता चले कि आप इसको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं, प्लस जो चैट है उसको क्लियर भी कर सकते हैं, जो एप्लीकेशन हिस्ट्री है या फिर जो सर्चिंग हिस्ट्री उसको आप कंट्रोल भी कर सकते हैं, और आप चाहें तो गूगल आपकी एक्टिविटी को ट्रैक भी नहीं कर सकता है। तो सिंपली आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। दोस्तों पूरी प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझाने के लिए चलते हैं आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पर, वहीं पर आपको ये बता देते हैं कि गूगल आपकी कौन सी एक्टिविटी को कंट्रोल कर सकता है और कहाँ पर इसको सेव करता है। दोस्तों अब हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। तो दोस्तों सबसे पहले आपको आपका क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना। चलिए मैं ओपन कर लेता हूं। अब दोस्तों यहां पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। अब सिंपली यहां पर आपको सर्च बार में टाइप करना है My Activity. चलिए मैं इसको टाइप कर लेता हूँ, My Activity. तो सिंपली जैसे ही आप My Activity वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। सिंपली यहाँ पे welcome to my activity वाले ऑप्शन पे जो फर्स्ट नंबर पे आएगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद आपकी हिस्ट्री आपके सामने आ चुकी होगी। यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, web and app activity. Simply आपको हर एक चीज़ में लाइव करके दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक unlimited seekho चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। सबसे पहले आप मैं आपको दिखा दूँ कि मैंने तीन बजकर दस मिनट पर गूगल ओपन किया है, जो कि अभी टाइम हो रहा है मेरे शूटिंग के वक्त, जिस वक्त मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। उससे पहले मैंने गूगल डॉट कॉम तीन बजकर नौ मिनट पर ओपन किया था। उसके पहले मैंने क्रोम ओपन किया था। उसके बाद देखिए जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैं प्ले स्टोर में गया था, यहाँ पर मैंने ईमो का डेटा डाउनलोड किया था, पूरा ईमो अपना एप्लीकेशन को डाउनलोड किया था। उससे पहले मैंने दोस्तों यहाँ पर एक लॉन्चर डाउनलोड किया था मोबाइल फ़ोन में। उससे पहले यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने वीपीएन को यूज किया था, सुपर वीपीएन, वीपीएन क्लाइंट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पर। उससे पहले दोस्तों मैंने व्हाट्सएप यूज किया था। उसके बाद उसके पहले जो था मैंने Instagram यूज किया था। उसके पहले मैं फिर एक व्हाट्सएप जी बी आता उसको मैंने यूज किया था। उससे पहले गूगल प्ले स्टोर में फिर मैं गया था और यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक बार मैंने जिल्ली वाला एप्लीकेशन ओपन किया था जो कि TikTok के जैसा ही होता है। उससे पहले मैंने ईमो पर थोड़ी सी वीडियो कॉल की थी। उससे पहले दोस्तों दस बजकर यानी साढ़े दस बजे कल की बात है, ये फेसबुक पे मैं गया था, साढ़े दस बजे मैंने फेसबुक ओपन की थी। जैसा कि आप दोस्तों देख पा रहे हैं पूरी डिटेल आ चुकी है यहाँ पर। अब यूट्यूब की बात कर लें तो कुछ टाइम पे पहले मैंने विद्युत जम्वाल मूवी, एक न्यू एक्शन थ्रिलर मूवी मैंने देखी थी यूट्यूब पर। उससे पहले कुछ TikTok वीडियो मैंने देखे थे।
दोस्तों उससे पहले भी मैं यहाँ पे प्ले स्टोर पे गया था। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि पूरी हिस्ट्री मेरी गूगल के पास है। अब अगर ये चाहे, जैसे कि मान लीजिए आपको पुलिस पकड़ती है तो पुलिस ऐसे ही आपका पूरा डेटा सर्च करती है कि आपने इंटरनेट पे कौन-कौन सी एक्टिविटी की है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आपको इसको डीएक्टिवेट कैसे करना है, क्लियर कैसे करना है, आप इससे कैसे बच सकते हैं कि आपका जो एक्टिविटी है वो गूगल ट्रैक ना करने पाए। सिंपली दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं इसको डिलीट करने की बात कर लेता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप थोड़ा सा ऊपर आएंगे, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है डिलीट, तो सिंपली आप डिलीट पे यह जो निशान लगा हुआ यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर last hour, last day, all time, custom range. अगर आपको पिछले एक घंटे की हिस्ट्री को डिलीट करना है सिंपली आप लास्ट आवर वाले पे करेंगे। अगर एक दिन की करना है तो सिंपली इस पे करेंगे। उसके बाद अगर पूरे यानी कि जब से आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, जब से आपने पहली हिस्ट्री जो थी उसको डिलीट की थी तब से आपको डिलीट करना है ऑल टाइम की, तो सिंपली यहाँ पर आपको ऑल टाइम पर क्लिक करना है। जैसे आप ऑल टाइम पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। अब सिंपली यहाँ पर आप हर एक चीज़ को अगर डिलीट करना चाहते हैं या फिर कुछ कस्टम आप करना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैं गूगल एनालिटिक्स नहीं डिलीट करना चाहता हूँ तो इस पर से आपको मार्क को हटा देना है। लेकिन अगर आपको हर एक चीज़ डिलीट कर देनी कि गूगल आपकी कोई भी चीज़ अपने पास ना रखने पाए, सिंपली यहाँ पर सब पे टिक रहने देना। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं डिलीट डिलीशन के लिए कंफर्मेशन मांगा जा रहा है, सिंपली आपको यहाँ पे फिर से डिलीट पे दबा देना है। उसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं डिलीशन कंप्लीट, यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं ब्लू टिक आपके सामने आ चुकी है। अब सिंपली आपका जो आपकी जो हिस्ट्री है वो डिलीट हो चुकी है। और दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपको इसको रोकना कैसे, थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं डिलीट एक्टिविटी बाई लिखा हुआ है, एक्टिविटी कंट्रोल पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप एक्टिविटी कंट्रोल पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने आ चुका है। यहाँ पर वेब एंड ऐप एक्टिविटी आपको दिख रहा है। तो सिंपली अब अगर आपको वेब एंड ऐप एक्टिविटी, जैसे मान लीजिए आप गूगल पे क्या सर्च करते हैं या फिर आप मोबाइल में कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, सिंपली आपको अगर सिर्फ यही बंद करना, सिंपली इस वाले ऑप्शन को टर्न ऑफ कर देना है। जैसे आप टर्न ऑफ करेंगे उसके बाद यहाँ पर सिंपली पाउच का ऑप्शन आ गया है, सिंपली आपको इस पर पाउच कर देना है। अब आपकी जो वेब एंड एप्लीकेशन हिस्ट्री है वो आप कोई नहीं देख सकता, गूगल भी ट्रैक नहीं कर पाएगा। उसके बाद दोस्तों जैसा कि आप नीचे देख पा रहे हैं, अगर आपको लोकेशन भी यानी कि गूगल आपका लोकेशन ना ट्रैक करने पाए, आप कहाँ पर हैं, सिंपली आप इसको भी टर्न ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद नीचे दोस्तों आएंगे तो मैनेज हिस्ट्री, आप हिस्ट्री मैनेज कर सकते हैं। अगर आपको हिस्ट्री मैनेज करनी है तो इसमें बता देता हूँ कि ये लोकेशन की हिस्ट्री मैनेज करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर जब आप अंदर जाएंगे तो सिंपली आपकी जो लोकेशन जहाँ जहाँ आपने ट्रैवल किया है उसकी हिस्ट्री होती है, उसको आप क्लियर कर सकते हैं। उसके नीचे दोस्तों यहाँ पर delete activity older than thirty six month, यानी कि तीन साल, लगभग तीन साल पहले की आप हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं। अब दोस्तों ये जो पूरी प्रोसेस है बहुत ईजी प्रोसेस है, तो मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर कर देनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पर वेब एंड ऐप एक्टिविटी वाले ऑप्शन को जैसे आप टर्न ऑफ करते हैं, यहाँ पर सिंपली आपका कोई भी डाटा गूगल नहीं देख पाएगा। और इससे बढ़िया का ऑप्शन है, अगर आपको ये भी चाहिए कि आपका कोई भी डेटा किसी भी सर्च हिस्ट्री में ना आए, सिंपली आप यूट्यूब यूज़ करते हैं तो सिंपली यूट्यूब में एक इनकॉग्निटो मोड होता है, उसको एक्टिवेट कर लीजिए। सिंपली जब आप कोई भी चीज़ सर्च करेंगे तो अगर आपने उसको एक्टिवेट कर रखा है उस मोड को, सिंपली आपकी कोई भी सर्च हिस्ट्री वहाँ पर क्रिएट नहीं होगी। जैसे आप उसको हटाएंगे फिर से सर्च हिस्ट्री क्रिएट होने लगेगी। I hope दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि ऐसी यूजफुल वीडियो जो टॉपिक मैं हर रोज आप लोगों के लेकर आता रहता हूँ। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। अगर आपका कोई सवाल सिंपली कमेंट बॉक्स में मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं।